बहु प्रिया को आदत थी हर काम में शौट कट ढूणने की क्योंकि उसे हर काम में आले साता था अरे यार दूद गरम कर दो न हरे पेट में जाके तो दूद ठंडा ही हो जाना है न तो ठंडा ही पीलो न अरे तुम मेरा सर गरम मत करो यार अच्छा है सर गरम हो जाए तो सर पे दूद रख लेना वो भी गरम हो जाएगा एक बात बताओ तुम इतनी आलसी क्यों हो अरे बोलो न इतनी आलसी क्यों हो प्रिया जवाब दो जवाब देने में आलस आ रहा है पती वहाँ से उठके बढ़ बढ़ाते हुए खुद दूद गरम करने चला जाता है और प्रिया अपनी आखे बंद करके सोफे पर लेट जाती है प्रिया की इस आदत का घर वाले सबको पता तो था ही अब तो बाहर वाले भी उसको आलसी बोले लगे थे आरे पहुँ सुन ना एक गुड नियूज है क्या माजी आप सब कुछ मेरे नाम करने वाली है क्या आरे पस तेरा दिमाग पैसो में ही लगा रहता है माजी आपको तो पता है कि मैं गांधी जी के कितनी बड़ी फैन हूँ और गांधी जी तो नोट पे ही मिलते है ना इसलिए पैसो के अलावा कहीं दिमाग ही नहीं रहता वैसे गुड नियूज क्या है अरे गुड नियूज ये है कि मेरी कुछ सहलिया आने वाली है है ये भी कोई गुड नियूज है क्या जब भी आपकी सहलिया आती है मेरे किसी ना किसी काम में खोट निकाल की जाती है हमेशा कोई कमे दिखी जाती है उनको मेरे काम में और मुझे आल से बोलते हैं वो लोग अरे तो ऐसा समझ कि आज तेरे पास मौका है उनकी नजरों में अच्छा इंप्रेशन जमाने का कैसे कैसे? उनके लिए खाने की इतनी स्वादिष्ट चीजे बना कि बे उंगलिया चाकती रह जाए मा जी ये तो आप मुझे नया काम पकड़ा रही हो अरे मेरी सहलियों से तारीफ पानी है कि नहीं? हाँ पानी तो है तो बस जाओ बन जाओ बावर्ची लगाओ तड़का कल शाम को आएंगी वो अगले दिन सास सुबह से घर के बाहर अपनी सहलियों के पास चली जाती है और शाम को सब प्रिया के हाथ का खाना खाने घर आते हैं आज देखते हैं कि प्रिया बना दी क्या है? हाँ हाँ पिछली बार हमने बोला कुछ हलका खाएंगी तो पापड फ्राई करके ला दिये थे बस हाँ हाँ और उसके पहले जब आये थे और बोला था कि भारी खाना खाना है तो तर्बूज काटकर ले आई थी बोल रही थी तर्बूज भारी होता है ना अरे बस भी करो, इतनी बुरी नहीं है मेरी बहू तब ही बहू वहाँ खाना लेकर आती है पनीर कोफता, भींडी मसाला, शाही मसाला, दाल, डबल तड़का, लच्छा पराठा, मिस्सी रोटी अरे बस बस बहू, इतना सारा खाना अरे अभी तो और भी है, फ्राइड राइस भी है, अभी तो आपके लिए, और हाँ, अरे सुपलाना तो भूली गई मैं अरे लगता है, पुछले बार की कमी, आज पूरी कर ही देगे बहू हाँ, हाँ, आप खाईए तो हाँ, खाएंगी तो सही, इतना खाना बना तो दिया है, अब देखना भी तो पड़े गाना की बना कैसा है हाँ, हाँ, लगा ले भोग खुद को खाना चक्ति ही तीनों सही लिया, प्रिया की वाहवाई करने लगती है अरे शानदार, जबरदस्त जिन्दबाद, मज़े आ गए प्रिया प्रिया की साजबी कमाल है, बहू को क्या जाएकेदार खाना बनाना सिखाया है अरे मान गए भई, इतना अच्छा खाना तो हम में से किसी की बहुने बनाती और हम भी नहीं बनाते जूट कियों बोले हैं अरे बस करो, बस करो, खाने पे ध्यान दो, बोलती ही रहोगी तो खाओगी कब, ये लो, थोड़ा पनीर और ले लो सास भी सहलियों के साथ खाना खाने लगती है पर बहु के साथ अपनी भी तारिफ सुनकर सास मन ही मन फूली नहीं समा रही थी प्रिया ने बड़ी खुशी से सब को खाना परोसा और सब ने जट से खाना खतम भी कर दिया राधे राधे मजा आ गया सास खुश है कि प्रिया की इमेज अपनी सहलियों के सामने काफी सुधर गई है प्रिया खाने के बरतन समेटती है इतने में तीनों सहलिया हाथ दोने किचन में चली जाती है तभी एक सहलि देखती है कि किचन स्टेंड पर कागस पड़ा हुआ है वो सोचती है कि कागस को डस्ट पीन में डाल दे जैसे ही वो उसे उठाती है तो देखती ही रह जाती है दरसल वो एक बिल है जिसमें वो सारी चीज़े लिखी है जो उन्होंने अभी अभी खाई है वो चुप चाब बिल उठा कर बाहर आ जाती है और उसकी पीछे बाकी दो सहलिया भी आती है प्रिया खाना अच्छा बनाया था सच कहू तो बहुत अच्छा बनाया था थैंक यू थैंक यू बहुत अच्छा लगा सुनकी हाँ पर जिस्ते बनाया वो इतनी तारीफ सुनता तो उसे और भी अच्छा लगता क्या मतलब ये बिल देखो, तुम्हारी बहु ने online order किया था खाना अरे तारीक तो आज की ही है न? हाँ हाँ आज की ही है प्रिया ये सब सही है क्या? प्रिया अपना सर जुका लेती है सास सब समझ जाती है कि बहु की जूरी पकड़ी गई है इतना भी आलस अच्छा नहीं प्रिया अरे बता ही देती कि बाहर का खाना है मैं बाहर का खाना खाती नहीं हूँ तीनों सहलिया वहाँ से जारी होती है कि तभी उनमें से एक मुड़ कर कहती है अब ये तो बताओ कि खाने की रेटिंग बभु को दे या डिलिवर करने वाले को प्रिया समझ जाती है कि शौटकट लेने के वज़ा से उसके साथ सास को भी ये बेज़जती छेलने पड़ी और वो कसम खाती है कि अब से शौटकट से नहीं मैनद से काम करेगी